हेलो नमस्कार दोस्तों वेलकम तू माय यूटूब चैनल स्वाइबत है आपका हमारे यूटूब चैनल में आज हम बात करेंगे इस्टुडियो मास्टर माइक्रोफोन की बारे में जो सबसे बेह स्टोर सबसे अच्छा आता है इस यह जो हमने 6 मंत यूश किया हुआ है अब इस माइक्रोफोन का रिव्यूब इसका जो प्रफोमन से वह बहुत अच्छा और बहुत यह टगड़ा है बात करते हैं इसमें क्या क्या सस्टम आता है के नहीं आता है सबसे पहले एक सार फोर्टेंट शीरीच का यह सीरीच का एक स एक वह एफ बन फिखनसी दूट वायरलेट माइक्रोमेक्स सस्टम. अगर इसका कटना स्टार्ट होगा, तो 300-bit के बाद बिल्कुल कटेगा, बाकि वो कट कट के आउज आती ना, वो वाली इसके अंदर नहीं आती है, तिस तीन सोफ इट के इसकी रहंच है, और ये यू एचे बैंड फेक्वेंसी में आता है, और इसमें दो माइक्रोफोन होते और क्या-क्या नहीं आता है, इस माइक्रोफोन को हमने इना, शिक्स मन्त यूज करके, ये सबसे बेस्ट लगा, तो हमने सुचा, हमारे यूटोबर के जरिये, जो हमारे भाई-लोग मित्र है, उनको हम बता दे, ये इतने सेल हमने यूज कियो हुए, और इस तरीके का जो ब प्रोप्रेश्णल मेंचन किया हुआ है, एक-सर माइच deliver न लिए ससे इस तरीके का और पीछे की तरब कर खं़े, तो इसके अधर दो या होते हैं, यो से हमे से अपने प्रोफोन से कनेक्ट होता है, तो यह इस तरीके का पावर बे थでंस अभाई-लोग मेंश की हिसका जो होता है ना उसकी रेंज के लिए होते ही है एंड इसके बाद руг एक्सेलार यह थो Beispiel Lab यह जीओक वाला मिक्स आउट होता है और यह जो अपना एस चार्जर का जो पावर कोड है जो तो पावर कोड यहां से कनेक्ट होता है इस तरीके से Connect होता है इसके अनदर यह तो इसे अपना पावर काड हो गया एंड इसके बाद यह जी एक वाला सेस्टम जो अपने मिक्सर से Connect होता है इसको अलग अलग भी दे सकते हैं अलग-अलग microphone को अलग-अलग balance एक और balance दो के कर तुल भी अपन इसको Connect करके अपने जो माईक्रोफोन को अपन चला सकते हैं इसमें तो यह इस तरीके से अपन कनेक्ट कर सकते हैं and फिर हम आगे बताएंगे आपको माईक्रोफोन इसके अंदर एंड इसके साथ साथ अपने को एक यह जेक वाली केबल भी दी जाती है कमपनी की तरफ से बट मैं यह requirement करूंगा आपसे कि एक तरफ जेक वाली और एक तरफ एक्सलार जो मिक्सर में लगती है वो भी इसको लगा सकते हैं हम इसके अंदर इस साइड तो अपने जेक वह हो जाएगा एंड दुसरे साइड अपने एक्सलार यूस करेंगे इससे क्या होगा कि दोनों माइक्रोफॉन इस तरीके के अंदर आते हैं कि इसको हमने six month यूस किया हुआ है तो यह बहुत अच्छा रिस्पॉंस है इसका इस तरीके का यह माइक्रोफॉन होता है ठीक है इसके उपर भी इस्टूडियो मास्टर प्रफेस्टनल एक्सर फोटी है यह मेंचन किया हुआ जाए इसके अंदर और यह देखने में बहुत ही अच्छा लूग है इसका अगर कोई सिंगर वगएर अगर इसको प्रफॉम करेगा ना तो इसके अंदर भी अपने को अच्छा लगेगा एंड इस तरीके से यह खुलता है और इस तरीके से यहां से यह ध्यान रखने वाली लाब देहना यह वाले सेल इसके अंदर डलते हैं घॉलग है ओम कि सेम टूप्रोसेज कर अपन यह वाला मैक्रोफॉन भी होगा पना एंद दूसरा व्ला मैक्रोफॉन यह वाला यही बताते हैं तो यह दोनों बिल्कुल इसके उपर भी स्पेर Wim master का mention किया होता है इसमें भी इसी तरह से यह धककन को ठेसे अपने को और इसके अनधर दो सेल रगते हैं ओके और तो चॉड़ी लगते हैं और इस को पावर यह यह वाला बटन है यह इस तरीके से लप इसके अंदर इंसर्ट होगे और यह वाला देखिए कि आप यह चालू हो चुका है यह इसका पावर है यह पावर बंद हो गया और यह पावर चलू हो गया इस तरीके से इसको लगा देती है इसका लुक बहुत ही अच्छा और बहुत ही बैस्ट लगा म एंड कमेंट जरूर करें अगर इस तरह वाइडलेस अगर आपको चाहिए तो मार्केट में आपको 5000 से 6000 के अंदर अंदर आपको यह माइक्रोफॉन अवेलेबल हो सकते हैं